नमस्टकार दोस्तों मैं हो सुभम्तिवारी और स्वागत है आपका आपने चैनल सुभी गुरुप पर मित्रों हमने अपने कुछ लास्ट के वीडियो में कि नोट्बुक बनाना सिखा था और कुछ स्टांपिंग करना सीखा था जिसे कि यह लोग आप लोग बनाना सीखे थे अगर आप नहीं नहीं चीखा तो इसका वीडियो आपको आई बिटर में मिल जाएगा और कुछ ऐसा मैं आपको अच्छ डवलू दिया था कि आपको करना है इस तरीके से एक ग्राफ पेपर बनाना है तो आपने क्या होगा बहुत असान था और आज कि यह वीडियो में है मैं आपको क्या बनाना सिखाऊंगा एक वाच सब दब असमें क्या प्रिंटाना है और यहीं कुसक पिकजल का है जिसको आपको क्प्रिंट करना है और यहां पर एक संटर होगा ठिक तो यह सरकल अगर आप इसे कि यह 0,0 होता है तो यहां से अगर आप सरकल लाना स्टार्ट करेंगे तो यह कुछ बहुत ओपर का बनाएगा लेकिन तो हमको पुरी स्क्रीन यूज करनी है इसलिए हम सरकल लाना नेचे से स्टार्ट करेंगे तो हम कोडिंग इस्टार्ट करें उससे पहले इंड्रों तो मैं अपने ट्रेक्टर के टंप्लेट से जो मैं पहले बना रखा हूँ उससे हमाई स्क्रीन से टप कर लिया हूँ दिया हूँ और एक ट्रेटर बना दिया हूँ जयने के पैन बनाया हूँ जिसका साइज अभी फाइव है और कलर रेड है यह मैं अभी के लिए ब्लू कर देता हूँ दो कि हमको पहले ब्लू चाहिए सबसे पहले हम सरकल बनाएंगी उसकी बाद में और कुछ बनाते अब देखें अने की यह है मैं इसको मैं एक बार कर देता हूं आपको समिन में जाएगा यह देखें कुछ स्टार्टिंग में स्क्रीन दिख रहेगी हम यहाँ पर एक सरकल बनाएंगे उसकी बाद में लिखने के कोशिस करेंगे ठीक तो सबसे पहले हमको क्या बनाना होगा एक सरकल बनाना होगा तो पैन डाट सरकल और सरकल दफ़ दो सब्सक्राइब बनाते हैं यह आप सरकल लेखेंगे तो इस सरकल जिरो कामजिरो से ओपर की और बन रहा है जिबकि हम चाहते हैं कि यहां से आकर बने तो इसके लिए को कुछ गोटू यूज करना पड़ेगा औ करेंगे तो हमारा सरकल कंप्लेटली स्क्रें पर बनेगा ठीक यह गया और यह है अब इसके अंदर हम कुछ-कुछ बनाते जाएंगे और घड़ी लिखेंगे ठीक तो हमको यह वाले डेंडी दो चाहिए नहीं तो और यह जो साइज है यह थोड़ा सा और थिक हैने मोटा हो कर देंगे पैन साइज को five कर देंगे यह five है तो इसको हम लोग 10 कर देंगे और पैन को यहां से अप कर देंगे और फिन डाउन कर देंगे और तो क्या कर दो आपन बन जाएगा अब सिरकल पुरा बन जाएगा और हमारा time कम से कम loss हो pen.speed और speed में कर देता हूँ 0 अब फिलाब सब कुछ ठीक है अब सबसे पहले कुछ होगा है सबसे पहले मैं लट से यहाँ पर 0 कावा 0 से कुछ दूरी जाता हूँ और यह डंड़ी खिंचता हूँ और फिर 12 लिखता हूँ यह फिर दो ऐसा कुछ कुछ हम करना कुछिस करें कि ठीक सबसे पहले pen.penup और pen.forward फारवड लिसे इसे 2500 है तो हमसे 170 करने तो दोस्तों करने के आज में कुछ ऐसा बनता है अब हमको यह चीज है यह इसको कम करना है नहीं कि जो इसके width है वो कम करने पड़ेगी और इसको मैं let's say 2500 के बजाए 300 कर देता हूँ जिससे कि थोड़ा सा और बड़ा figure दिखें आप mobile में बना रहे हैं तो आप छोटा कर दें laptop में बना रहे हैं तो थोड़ा सा आप अपनी साबसे size कर सकते हैं ठीक pen.home और pen.pen size जटीक कर देते हैं अब 150 के बजाए क्या कर देते हैं 200 और run करते हैं अब देखते हैं अब दीखें कि अब यह थोड़ा सा अच्छा देख रहा है ठीक अब इसको हम इतना के बजाए थोड़ा सा 25 है तो इसको फड़ा सा और आगे कर देते हैं तो पॉइसको दीज को यहां पर बनानी है यहां पर फिर यहां पर हितल उनको कुष-कुष अंगल घूमना area so वो आम आपको बताता जब करेंगे तो कितना हो जाएंगा तो हर बार बार गुवाना और ये लाइन कितनी बिद्नानी है तो इसके लिए हम एक लूप का यूज़ करेंगे और इस pen size को मैं लूप से बाहर कर दूँ हूँ कि हमको बार-बार pen size को execute करने के जरूरत नहीं है और बाकि इन तीनों लाइन को हमेसाज करने के जरूरत पड़ेगी क्योंकि हम हर बार home पर आएंड और हमको हर बार 25 पारोड जाना पड़ेगा ठीक तो फॉर आई इन रेंड त्वेल और उसके आद में इन सब्लाइन को क्या करना पड़ेगा इतना आगे करना पड़ेगा अब देखोगे और डाउन करने के बाद में प्रण करके देखेंगे तो यह 12 लाइंड बन जाएगी बहुत अराम बहुत असान है गड़ी प्राणा यह क्या हुआ यह एक ही जिखावर बार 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 जा रहा है और उसके बाद में यह 30 डिगरी लेफ्ट नहीं हो पा रहा इसके लिए हमको यह यह लिए हम करेंगे ना तो हम करने का मतलब होता है कि वह जिरो कामा जिरो पर जाएगा और इसी रहेगा तो यहां पर गोटू कमांड यूज करेंगे और गोटू जिरो कामा जिरो अब यह फिलाहाद वर्क कर जाएगगा आपको समझ में आ गया कि जिरो कामा जिरो और गोटू में क्या डिफरेंस है आप जब हम पर यह हम कमांड एग्जेकुट करेंगे तो वह अपने जो डिफाल्ट होता है उसी कलर में आ जाता है अब यह विल्यू विल्यू है इसको हम कलर चेंज कर सकते हैं और फिर हम बता रहने पृवियस पोजी शन से किसी कोडिनेट पर जाता है कि और जाता है ठीक तो इस में मैं क्या कर सकते हैं मैं अब आपको क्या बनाना है आपको यह सब लिखना है एक दो तेन चार पांच से साथ आप मदस एक कैसे लिखेंगी अब देखो हम एकर हर बार आई की वेलू लिखने तो कोई प्रॉब्लम नहीं होने चाहिए आई देखो जीरो वन टो थ्री फॉर फाइल ऐसे लिखना है तो लिखकर देखते हैं अब देखो यह जो लिख रहा है वह यहां से लिख रहा है यह पहले लिख जाता है फिर यह फिर यह तो हम चाहते हैं कि आईसे ना होकर इस साइड में और यह जो हमारा ट्रेटल है वह सबसे पहले रिखने चाह से जिरो यानि की रारा को लिखें सबसे पहले जीरो पूंद qué और इसको लिखें खिश्कुति इसको आइससे करें से उसके लिए क्या करना पड़ेगा हम लेफ्ट जो लिखते हैं उस कमांड को क्या करने पड़ेगा राइट राइट भूमे भाई राइट भाई राइज एश्टी ठीक और इससे पहले हम पन को कर देते हैं और हम करने के करेंगे तो फिर यह नौर्म पोजिशन आ जाएगा और फिर पंडार्ट लेफ्ट 90 डिग्री कर दिया है अब देखो मैं इस पिर थोड़ा सा काम कर देता हूं जिदो के वजाए इसको एट कर देता हूं जिससे कि 5 कर देता हूं थोड़ा सा आपको देखने में प्रॉब्लम नहीं होगी यह सरकल लगया अब सहीद धंक से यह काम कर रहा है ठीक है यह अब इसके लिए आप ट्रेंसर लेए उस तो हम हटा सकते हैं बिना किसी दिक्कत के तो फिलाल अब सहीद से प्रिंट करें इस पर जीर वन फिर टू फिर ऐसे से अब हम ल आएं की विलो लिखनी है के लिए लिए के लिए लिए लोग क्या लिखते है pen.right कमांड का युजरते है pen.right और राइट में क्या-क्या लिखना है वो सब हम लोग लिखते हैं तो उसको मैं जल्दे से लिख देता हूं कि यह बहुत बुच्चो वाली चीज है तो धर से पहले यह अब यह कैसे करते हैं यह आपको फोड़ा सा जानने में प्रॉबलम होगी यह चीज क्या है फिलाहल यह जानो कि जो आई है वह आई की पहले जीरो होगी जीरो में एक जोड़ेंगे तो एक हो जाएगा ठीक और फिर अलाइंग सेंटर में कर देते हैं और फॉंट इसका अरिय कि देखो एक से बारा तक सब कुछ लिग गया और लिकुल परफेक्ट अब यह लाइन हमको उठानी है इस लाइन सबसे पहले यह लाइन आती क्यों है वह आप सुन्झेगे जिसे कि जब हम लोग ट्रटल स्टाट के तो यहां से यहां तक घूम कर गया और यहां पहुंशा अब यहां पर पहुंच जाते हैं तो यहीं को सही करना है तो हमको एक लाइन आप लिग देते हैं पर हों से पहले तन को क्या करना है प्रेंडय बस हो गया हमारा गां और इस पीड में अब फिर से वही क्या कर देता हों फास्ट कर देज्यूर्य गपर देंगे ज talk about 12 कि जहाँ हय स्टी थोड़ा सा क्या हो जाता है थोड़ा सा ।Hौड़ा दो buttons उसके लिए हमको ठिक परना पड़ाईगा जहाँ है लेकल जहाँ प楽asire दस यूनिट मेंट तो इसके लिंगे यृचाहँ है कर दो कर दो कर दो कुछ से की एक गोट्टू नहीं जाना है मुड़ना नहीं है और कि फारवर्ड से हम लोग 20 जाते हैं और बस अपना काम हो गया है यह तिन लाइन हम लोग लिख दिये अब देखो इस तेन लाइन से क्या होगा जो स्पेसिंग आ जाएगे फोड़ी से अब आगळल है दो फD center अब इस तो नहीं परिखो अ क्या है ओर रहे वह तो सकते हैं और यह सुफ peng यह थुद्राव रहा है तो सही सही कर सकते हैं शुब को के लिए तो वह 150 है इसको लेट से 180 कर देता है और यह फारवर 20 है तो इसको फारवर 30 करते हैं अब अच्छे तरीके से आपको दिखाई देगा कि भाई कुछ घड़ी जैसा बन गया है और अब यहां पर चाहिए तो आप बिच और बिच में एक लिख सकते हैं वाच या कोई और लोगो लिखा लगा सकते हैं के लिए यह आपके लिए परफेक्ट घड़ी है अब इसमें कुछ बैकग्राउंड उमिस देगाना चाहां है तो झहीं लगा सकते हैं बैकग्राउंड इमेज लगा ना भी मैं आपको भी बता देता हूं इसके लिए पिक का से लगा सुपरेक्शा देर लगा सकते हैं जिसने कि हम पर 嘿। और इसमें आपको प्रिक्चर का नाम या पाथ पेस्ट कर देना है तो मैं फिल्हाल टाइब कर देता हूं एक नेच्चर डॉट रिया तो अब हम्में रम करके दिखादा हूं यह देखो यह कुछ ऐसा देख रहा है अब देखो इसमें कुछ रेट रेट का हम यूज कुए है तो रेट कलर चेंज कर सकते हैं बिल्यू कर सकते हैं फिर ब्लैक कर सकते हैं या वाइट कर सकते हैं जिससे की विजिबिल्टी और अच्छी हो जाए तो नेचर जीरो करके तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं यह थोड़ा सा और बढ़ी हां दिख रहा है तो आप ग्राउंड में कोई जी आइफ टाइप कर जिसी कि मैं आपको यहां पर दिखा दू कि मैं कई सारे जी आइफ टाइप के फोटो अपने फोल्डर में सेव कर रखा हूं तो मैं इसमें स जाल देजी आप चाहें तो यह इमेज में गेटर हब पर भी अप्लोड कर दूंगा कि अब इसको में रण करता हूं नेचर बन का फोटो और बैक्राउंड में देखते हैं थोड़ा सा अच्छा हो सकता है लुक आ जाए हां यह थोड़ा सा बढ़ी हां लुक देख रहा है और कल रहा है तो आप ऐसा घड़ी बना सकते हैं और इसको मैं बोल्ड कर देता हूं नॉर्मल के बजाए जैसे कि और बढ़ियां दिखे आपको में यह रटना है थोड़ा सा मदलब कि यह एस्टी आर आइप्लस वने यूज़ करते हैं वाकि सबकुष आसान ही है इसमें यह थो चरिक रहा है और मैं स्पेड इसकी फास्टेस्ट कर रहा है इसमें सरस्टी डाट रिया लिखकर लेकर हैं क्या होता है कि यह देखूं और बढ़िया फोटो लग रही है ना और इसका आउटलाइन वे विलियो से आ है तो देखने में काफी अच्छी लग रही है इस और यह यह चीज़े करें किसा करते हैं तो काफी बीडियो फिल्व करते हैं और अब इनके कर आप काफी अच्छी लिए हैं तो फोड़ा बहुत आप देखेंगे ूआ कि करेंगे कि किया चीजे कैसे काम करतें लिए बावा श्याबाय मिलते हैं variety वीडियों में कुछ और नए नए ग्राफिक्स के साथ में है।